नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है rajnish, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel Exim talk with Rajnish में। दोस्तों Exim talk with Rajnish India का ऐसा यूट्यूब चैनल है जिसके अंदर हम बात करते हैं Export Import की कि India से एक्सपोर्ट कैसे किया जाए, India में इंपोर्ट कैसे किया जाए, आ, किस तरीके से जो है बायर फाइंड किया जाए इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, पेमेंट टर्म कैसे डिसाइड की जाए, शिपिंग कैसे की जाए। तो इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल से मिलती है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्त तो दोस्तों वीडियो में बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं onion एक्सपोर्ट की। India से onion कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट किया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे India से किन किन देशों में जो है onion एक्सपोर्ट किया जाता है। तो दोस्तों India से जो onion का एक्सपोर्ट होता है वो मोस्टली आपका गल्फ कंट्रीज में, स्पेशली UAE में, उसके बाद कतर में आपका एक्सपोर्ट होता है। उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आपका जो onion है वो आपकी नियर बाई कंट्रीज के अंदर लाइक Nepal के अंदर जाता है, क्योंकि Nepal में onion होता ही नहीं है। तो आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज निकल के आती है कि आप Nepal में जो है onion का एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Nepal में जाता है, उसके साथ में ये Bangladesh में जाता है, श्रीलंका भी जाता है, Bhutan में भी जाता है, मलेशिया, सिंगापुर जैसी कंट्रीज़ के अंदर भी हमारा यहाँ से onion जो है एक्सपोर्ट किया जाता है। इसके बाद बात आती है दोस्तों सोर्सिंग की कि onion का onion की सोर्सिंग कहाँ से की जाए। तो onion की सोर्सिंग के लिए जो है आप सबसे अच्छा onion जो है आप नासिक से आप ले सकते हैं। नासिक महाराष्ट्र से जो है onion का एक्सपोर्ट होता है, बहुत अच्छा, महाराष्ट्र से ही बहुत ज़्यादा onion का जो है एक्सपोर्ट किया जाता है। उसके साथ ही आप मध्य प्रदेश से भी onion का जो है आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, और साथ में आप बेंगलोर रोज onion जो होते हैं उनका भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बेंगलोर से भी आप थोड़ा सा सोर्सिंग जो है onion का कर सकते हैं। मोस्टली जो है onion एक्सपोर्ट नासिक के JNPT port, Nhava Sheva port से किया जाता है। अगर आप मध्य प्रदेश से अगर सोर्सिंग करेंगे तो वो आप Nepal, Bhutan, Bangladesh के लिए कर सकते हैं। Nepal में बहुत अच्छा onion जो है मध्य प्रदेश से जो एक्सपोर्ट किया जाता है। दोस्तों ये रही बात कि किन कंट्रीज़ में हम एक्सपोर्ट करें और कहां से सोर्सिंग करें। बात कर लेते हैं एक्सपोर्ट कैसे किया जाए, किस तरीके से यहां से एक्सपोर्ट हमें किया जाए। सपोज करिए कि आप बायर फाइंडिंग की प्रोसेस चालू करते हैं, आप बायर फाइंड करना चालू करते हैं, उसके बाद आपको एक ऑर्डर आता है onion एक्सपोर्ट्स के लिए। onion एक्सपोर्ट जो है आप रिफर कंटेनर्स में एक्सपोर्ट करते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे भी सजेस्ट कर सकता हूँ कि आप कोशिश कर सकते हैं कि आप ड्राई कंटेनर में भी एक्सपोर्ट यहाँ से किया जा सकता है। अगर आप गुजरात के नियर बाय एरिया से आते हैं तो वहाँ पे 20 फीटर का रिफर कंटेनर आपको नहीं मिलता है, तो आप 20 फीट जो है वन डोर ओपन कंटेनर में भी इस onion को जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं और उसमें जो है आपका खर्चा भी कम आ जाता है। अगर आप रिफर कंटेनर के अंदर जो है onion का एक्सपोर्ट करते हैं तो काफ़ी सारा खर्चा आपका उसमें आता है। आप अगर टॉप ओपन और वन डोर ओपन कंटेनर में अगर आप करते हैं, ड्राई कंटेनर में भी जो है आप onion का एक्सपोर्ट कर सकते हैं नियर बाय कंट्रीज के लिए। मोस्टली आप दुबई तक तो कर ही सकते हैं, जिसमें आप ट्वेंटी फीटर कंटेनर का यूज करके जो है आप ओपन वन डोर ओपन या टॉप ओपन कंटेनर्स के अंदर जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसमें आपकी कॉस्टिंग भी थोड़ी कम आ जाती है। अगर आप रिफर कंटेनर का यूज़ करते हैं तो उसके अंदर जो कॉस्टिंग थोड़ा हमारा ज़्यादा आता है। उसके बाद दोस्तों अगर नियर बाई कंट्रीज़ की बात करें लाइक Bangladesh, Bhutan और Nepal की, तो यहाँ पे जो है आप बाई रोड एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Bangladesh में आप बाई पोर्ट भी कर सकते हैं, श्रीलंका में भी बाई सी पोर्ट कर सकते हैं। बट अगर Nepal और Bhutan की बात की जाए तो इसमें आप मोस्टली जो है बाई रोड ही आपका शिपमेंट रहेगा। तो बाई रोड आप जो गाड़ी से जो है बाई ट्रक जो है आप यहाँ से India से जो है एक्सपोर्ट वहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात आती है किस तरीके से इसका पूरा प्रोसेस काम करता है। तो दोस्तों जब भी आपके पास एक ऑर्डर आता है, उस ऑर्डर आने के समय आपको बायर से पूछना होता है कि आपको डिलीवरी किस तरीके से चाहिए। उनको डिलीवरी इंडियन पोर्ट तक चाहिए या उनको डिलीवरी उनके खुद के पोर्ट तक चाहिए, उनकी कंट्री के किसी भी पोर्ट तक चाहिए। सपोज करें अगर आप दुबई में जो कंटेनर भेज रहे हैं तो दुबई में आपको जबल अली पोर्ट के यहाँ पे भेजना रहेगा, तो जबल अली पोर्ट तक का आपको कोटेशन प्रिपेयर करना रहेगा। अब जब भी आपका कंटेनर होता है, जब भी आपका ऑर्डर कंप्लीट कंफर्म हो जाता है तो आप पेमेंट टर्म प्रॉपर डिसाइड करें, क्योंकि आप मोस्टली अगर हम दुबई में बात करें तो काफ़ी सारे लोगों के साथ फ्रॉड होता है, प्राइजेस को लेके भी बहुत सारे इश्यूज वहाँ पे आते हैं, क्रेडिट बहुत ज़्यादा रहती है। तो आप पहले पेमेंट टर्म प्रॉपर डिसाइड करें, पेमेंट टर्म्स आप पहले पेमेंट ले लें, उसके बाद ही आप एक्सपोर्ट करें वहाँ पे। तो जब भी आप कंटेनर्स को बुक कर लें तो कंटेनर सबसे पहले आपकी फैक्ट्री पे कंटेनर वहाँ पे आता है। ऐसा नहीं है कि आपको फैक्ट्री वहाँ पे माल भेजना पड़ेगा, पहले आपको फैक्ट्री पे कंटेनर मंगाना पड़ेगा और जिस भी आपका वेयर हाउस में onion रहेगा वहाँ पे आपको मंगाना पड़ेगा आपका कंटेनर्स। और उस खाली कंटेनर के अंदर आप onion को स्टफ करेंगे, जैसा भी आप पैकेजिंग चाहें, 25 किलो 50 किलो के जो भी बैग्स रहेंगे उनमें आप पैकेजिंग करेंगे। पैकेजिंग करने के बाद उसको स्टफिंग करेंगे कंटेनर्स के लिए, उसके बाद उसको कंटेनर में स्टफ करेंगे। स्टफ करने के बाद जो है मटेरियल आपका पोर्ट पे चला जाता है। पोर्ट पे जहां ऑलरेडी आपका जो सी एच ए अपॉइंटेड रहता है वो उसका कस्टम क्लियरेंस कराता है। कस्टम क्लियरेंस कराने के साथ ही वो शिपिंग बिल आपका फाइल करता है, जो एक तरीके का कस्टम डॉक्यूमेंट होता है। शिपिंग बिल जो है आपको एक परमिशन देता है कि अब आपका मटेरियल जो है यहाँ से आगे एक्सपोर्ट किया जा सकता है। जब भी आप मटेरियल डिस्पैच करते हैं उस टाइप पे आपको invoice packing list, commercial invoice packing list बनानी रहती है। उसके बाद आपको जो है इंश्योरेंस सर्टिफिकेट उसका जनरेट करना रहता है। साथ में आप ई वे बिल भी आपको जो है जनरेट करना उसका रहता है। जब आप ये तीनों डॉक्यूमेंट जनरेट कर लेंगे उसके बाद आप डिस्पैच कर लेते हैं फैक्ट्री से, और जब मटेरियल पोर्ट पर पहुंचता है तो उसका custom clearance, shipping bill file और कोई भी अगर फ्यूमिगेशन किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड और कोई भी अगर डॉक्यूमेंट फाइल होना रहता है वो सब आपका पोर्ट पे आपका सी एच ए हैंडल करता है। तो सबसे बड़ी जो सबसे बड़ा मेजर रोल है वो सी एच ए का यहाँ पे है। तो आप सी एच ए को जो है मोस्टली अच्छे सी एच ए को आप चूज़ करें और उन्हीं के साथ आप काम करें। तो उनसे कंटेनर आप फैक्ट्री मंगाएं, स्टफ करें, वापस जो है पोर्ट पे भेजें। बाकी सारा काम जो है सी एच ए का रहेगा पोर्ट के ऊपर, वो आपका कस्टम क्लियरेंस का प्रोसीजर कराएगा और जिस भी वेसल के ऊपर आपका मटेरियल जाना है उस उस वेसल के ऊपर आपके मटेरियल को लोड कर दिया जाएगा। जब मटेरियल का लोड हो जाएगा तो करीब 5 से 7 दिन के अंदर आपका जो है कंटेनर दुबई में पहुंच जाता है और दुबई में पहुंच जाने के बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट बाहर को कुरियर करने रहेंगे।
डॉक्यूमेंट कुरियर करने से पहले ये समझ लें कि आपका पेमेंट आया है कि नहीं आया। जब तक आपका पूरा पेमेंट ना आ जाए तब तक बायर को किसी भी तरीके का डॉक्यूमेंट कोई फिजिकली कुरियर ना करें। आप स्कैन कॉपी जरूर भेज सकते हैं, बट उसमें भी आपको ध्यान रखना है बीएल जो है आपकी ओरिजिनल बीएल होनी चाहिए, ना कि सरेंडर, ना सीवे एक्सप्रेस बीएल आपको बायर को दिखानी है। तो सीवे एक्सप्रेस बीएल और सरेंडर बीएल कभी भी बायर को ना दिखाएं। जब पेमेंट आ जाए तभी इन दोनों बीएल के साथ काम करें, बाकी ओरिजिनल बीएल आप छुड़वाएं और बायर को जो है कुरियर ही करें। कुरियर कुरियर करने से पहले आपका पूरा पेमेंट आ जाना आ, सही रहता है। बाकी अगर आप बा, बाद में पेमेंट लेना चाहते हैं, अगर आपका कोई क्रेडिट टर्म है तो आप वैसे भी काम कर सकते हैं, बट मैं गल्फ कंट्रीज़ के लिए सजेस्ट करूंगा कि आप इन टर्म्स के ऊपर काम न करें, पहले आप एडवांस पेमेंट लें, उसी के बाद जो है आप अपने प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करें। तो अब जब सारे डॉक्यूमेंट आप बायर को भेज देते हैं, बायर मटेरियल वहां पे छुड़ा लेता है, तो जब आपके अकाउंट में पेमेंट आता है तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट बैंक की तरफ से मांगे जाते हैं, लाइक इनवॉइस पैकिंग लिस्ट हो गया, आपका शिपिंग बिल हो गया, बिल ऑफ लेडिंग एक डॉक्यूमेंट है जो शिपिंग लाइन आपको प्रोवाइड कराती है, उनकी कॉपीज हो गई है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको फिर बैंक में आपको सबमिट करनी रहेगी। बैंक में जब आप ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे तो बैंक जो है आपका ई बी आर सी वहाँ पे जनरेट कर देगा और इस तरीके से आपका जो पेमेंट है वो आपके अकाउंट में डाल दिया जाएगा या ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो दुबई के अंदर जो है आप मटेरियल आराम से भेज सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं आता है। बट आप पेमेंट अगर आपका सही है तो आप दुबई में काम कर सकते हैं। कुछ कंपनीज हैं जो बिल्कुल जेन्युइन कंपनी है, बट उनका टर्म जो है क्रेडिट पे है। तो क्रेडिट की टर्म्स के साथ कंपनी के साथ जुड़ने के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, आ, क्योंकि मोस्टली दुबई में काम जो है क्रेडिट टर्म्स पे होता है। हम कुछ कंपनीज आपको सजेस्ट कर सकते हैं, बट आपकी रिस्क पे आप जो है उनके साथ काम कर सकते हैं। और कंपनीज काफ़ी लोगों के साथ काम कर रही है। अगर आपको जमता है आप जाएं, मिलें जाके दुबई में उनसे और अपनी डील को फाइनलाइज करें, उनके साथ बैठें और जो भी आपको कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है उस तरीके से काम करें और जो है आप आगे जो है इस onion का एक्सपोर्ट करें। बहुत अच्छा मार्केट प्राइस रहता है, इसका प्राइस जो है अप डाउन भी होता रहता है, दोनों तरीके से आपकी डील इसमें होती है। कई बायर्स आपको बोलेंगे फिक्स मार्जिन पे, कई बायर जो है आपको बोलेंगे वेरिएबल मार्जिन पे रहेगा, लाइक जिस दिन का जो रेट रहेगा उसी रेट के हिसाब से आपको जो है प्राइस मिलेगा। क्योंकि ये जो वेरिएबल प्राइस होती है मोस्टली एजेंट के साथ ही आपको देखने को मिलेगी। एजेंट के साथ जब आप काम करेंगे तभी वो लोग ऐसा करेंगे। बाकी आप डायरेक्ट अगर बायर के साथ कॉन्टैक्ट करते हैं तो उस केस में आपको जो है फिक्स प्राइस भी देखने को मिल जाएगी। तो आप कोशिश करें फिक्स प्राइस के ऊपर काम करें और आपको अगर कोई भी बायर से रिलेटेड कोई डेटाज वगैरह चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड कराते हैं onion बायर्स का डेटा, एक हंड्रेड परसेंट जेन्युइन बायर्स का डेटा, जिनको आप कांटेक्ट करके जो है आपके प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। न सिर्फ दुबई बाकी अदर कंट्रीज का भी जो है बायर डेटा आपको हमारी तरफ से प्रोवाइड करा दिया जाता है। अगर आपको सीखना है कंप्लीटली Export Import तो कॉन्टैक्ट करें हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर। मैं आपको सिखाऊंगा किस तरीके से आपको एक्सपोर्ट करना है, किस तरीके से पेमेंट टर्म होनी चाहिए, किस तरीके से शिपिंग टर्म्स होनी चाहिए, बायर फाइंड करने का क्या प्रोसेस है और बायर को किस तरीके से उसके साथ डील फाइनलाइज करके पेमेंट उससे एडवांस कैसे लिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.